आज हम करने जा रहे हैं control statement में second part जो कि है if as statement if as statement में क्या होता है यह थोड़ा-थोड़ा similar होता है इस statement के लिए इस statement में हमने क्या पढ़ा था कि if के अंदर जो हम condition लिखेंगे अगर वो condition true हो जाती है तो if में जो statement लिखेंगे वो execute हो जाएगी अगर if वाली condition false हो जाती है तो क्या होगा वो next वाली statement पे move कर जाएगा कुछ वैसे concept है if as statement का क्या है वो कि if the given condition कि जो भी हमने condition दी हुई है अगर वो condition तो true है तो क्या होगा statement number one execute होगी अगर यह condition false है otherwise कौन सी condition हमारे पास execute होगी statement number two execute होगा syntax देखते हैं इससा क्या है syntax if के अंदर हमने condition लिखी condition के बाद हमने curly bracket यूज़ किया और उसके अंदर statement ब्लोग लिखा यहाँ पर हमने statement one इसलिए लिया है क्योंकि हमें else के पास में भी statement देते हैं और if में भी statement देते हैं अगर यह वाला मेरे पास जो condition है यह true हो जाती है true होने के बाद यह क्या जाएगी statement number one execute होगी और अगर यह condition जो if के अंदर दी हुई है अगर यह condition हमारी false हो जाती है तो हमारे पास कौन से number of line execute होगी statement number two execute होगी अब इसका हम flow chart देखते हैं कि किस वे से data flow कर रहा है इस program में इस code में सबसे पहले हम क्या करते हैं program में हम entry लेते हैं entry लेने के बाद किसके साथ इसका combination होता है यह execute होने के बाद जब भी हम entry ले लेते हैं program में तब उसके बाद हमें क्या मिलता है condition मिलती है if की condition मिलती है अग कुन से माला इक्जियूट होगा स्टेटमेंट नुमबर 1 एग्जियूट होगा अगर यह तो फोल्स हो जाएगी तो क्या कंडिशन हमारे पास कौन सी कंडिशन कंडिशन होगी ऱ Southwest क्यों क्यों में जा काल वो कहा पर जाएगा वो कुल निंगिंट सभी प्रिंट्ट्स पर अगर इनके बाद कुछ भी स्टेटमेंट होगी तो वह एक्जिक्यूट होगी उसके अंदर कोई कंडिशन नहीं लगी हुई है कि आप पर जो भी होगा दोनों के बाद ही आप कहां जाओगे नेक्स नमबर स्टेटमेंट पर जाओगे अब हम इसके एक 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 ग्जामपल प्रोग्राम देखते हैं कि हम क्या करेंगे simple सा logic क्या होगा इसका कि n नाम से हम कोई variable लेंगे उसके अंदर हम क्या करेंगे data का enter करवाएंगे कोई भी number डाल लेंगे इसके अंदर उस number को हम check करेंगे जो भी हम number डाल रहे है वो number odd है या even है कैसे check करेंगे firstly हम क्या लिखते है code लिखने के लिए has include, iostream इसके बाद हम क्या लिखेंगे using namespace, std, semicolon फिर हम start करते है main function को और main function का या हमने return tap लिया है void इसके लाब हम कौन सा ले सकते है int main भी ले सकते है यहां से हमारा क्या हुआ program का execution start होता है कि जो भी हम block of code लिखते है वो इसी के अंदर लिखते है और क्या है यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या लिया int नाम से integer type का एक variable लिया n नाम से अन क्या करेगा memory में एक block बना लेगा and memory में एक block बन गया जैसी हम variables को declare करते है एक block बन जाता है memory में और यह किस type का है इसका data type क्या है int है int है तो कितने byte का space लेगा यह two bytes का space लेगा फिर हमने क्या क्या sayout का यूज किया और output operator का यूज किया और फिर हमने एक string को display करवाया कि enter a number हमने variable डाल दिया कि variable ने एक space मना ली अब हम user से कह रहे हैं कि आप क्या करो एक number को enter करो जैसे आप number को enter करेंगे जो भी हम number enter करेंगे वो कहां जला जेगा n में चला जेगा उसके लिए हम क्या यूज कर रहे है sayin input operator का यूज कर रहे है अब जैसे let कर लो कि मैंने number क्या enter कर दिया 10 enter कर दिया तो जैसे ये sayin में जाएगा तो जो भी n की value होगी जो हमने enter करी है वो memory में जागा store हो जाएगी किसी न किसी address पे जैसे 001 नाम से address है और n इसका नाइम है इसके अंदर जो value है वो क्या store है 10 store है अब यहां से हमारा शुरू होता है logic program को solve करने के लिए इस statement हमने लिए इस statement के अंदर हमने क्या लिया condition लिए कि अगर n mod 2 equals to equals to 0 होगा तो क्या है वो number even है otherwise अगर यह condition false हो जाती है तो हम किस पे चले जाएंगे else पे चले जाएंगे और else में क्या लिखा हूँ है कि number क्या है odd है दोई चीजा है यह तो number even होगा यह number odd होगा अब हम करके देखते हैं कि 10 का अगर हम mod कर रहे हैं 2 से तो क्या वो equals to 0 आ रहा है देखो हम divide करेंगे 10 को 2 से तो क्या आ रहा है यह 5 पर जाता है 10 2 भाइज़ जा क्या होता है 10 होता है 0 आ गया अब हमने इसको mod किया कि कोई भी remainder बचा यहाँ पर remainder तो 0 बचा और वहीं हमने check करना था कि remainder 0 आ रहा है आ रहा है तो हम कौनसी वाले statement को execute करेंगे if statement को if statement में क्या लिखा हुआ है कि number क्या है even है अब यह वाले condition हमारी क्या होगी execute हो गई true होने पे तो हम क्या करेंगे else में ना जाकर सिद्धा कहा चले जाएंगे function से बाहर चले जाएंगे program से बाहर आ जाएंगे और क्या हो जेंगे हम exit हो जेंगे अगर इसके बाद कुछ नहीं लिखा तो exit होंगे अगर इसके बाहर आकर कुछ ना कुछ line of course लिखी है तो हम उसको execute करेंगे अब next part इसका हम क्या कर रहे है nested if statement अग तक हमने कौन से वरे statements करी है हमने if statement करी हमने else statement करी अब हम कर रहे है nested if else statement या कहें कि nested if statement इसके अंदर क्या होता है the if statement may contain one and more if statement इसके अंदर क्या होगा कि if statement के अंदर भी बहुत सारी if statement हो सकती है one या one से more एक या एक से ज़्यादा if statement हो सकती है किसके अंदर if statement के अंदर they are set to be nested तब हम उन्ने क्या बोलेंगे nested बोलेंगे जब एक के अंदर एक से ज़्यादा if statement या if else statement होगा और ये compulsory नहीं है कि जहां पर if है तो उसके साथ हम else statement का use करें ही करें if के साथ जरूरी नहीं है कि else use होगा हम simple if का भी use कर सकते हैं nested if else दिखाने के लिए अब इसका syntax देखते हैं हम syntax क्या है if के अंदर हमने क्या लिखा है condition number one को लिखा है अगर ये वाली condition true हो जाती है तो हम किसमें जाएंगे इस second वाली condition पर जाएंगे क्योंकि ये किस block के अंदर लिखा हुआ है ये if block के अंदर लिखा हुआ है और ये वाला block कहां पर जाकर बंद है ये वाला block यहां जाकर and होता है कि अगर ये इसके अंदर true में चला गया तो true में जाने के बाद भी ये condition को check करेगा कि आगे वाली conditions है वो true हो रही है या false हो रही है लाट कर लोगी अगर ये true हो गई true होने के बाद वो second condition को check करेगा अगर second condition भी हमारे पास true हो जाती है तो कौन से वाली statement print होगी हमारे पास statement number one print होगा अगर ये वाली condition हमारी हो जाती है false तो हमारे पास क्या होगा इस वाली statement के लावा ये वाली statement print होगी statement number two ये तो हुई if के अंदर वाली बात कि if के अंदर जो statements है उसके अंदर हमने check करा true होने के बाद भी वो true हो रहा है या false हो रहा है अगर हमारी पहली ही condition जो थी हमारे पास if की ये true के जगा false हो जाती तो हम drag कहां पर आ जाते else early statement के पास आ जाते और कौनसे वाली line execute हो जाती हमारे पास statement number 3 अब हम diagram के help से देखते हैं कि data किस वे में flow हो रहा है और कौनसे condition कब execute होगी firstly हम क्या कर रहे हैं program में enter कर रहे हैं जैसे हम program में enter करेंगे हमारे पास कौनसे वाली condition आ रही है condition number 1 हम पहले condition number 1 को check करेंगे यह condition अगर तो true हो रही है true होने के बाद वो दुबारा condition को check करेंगा true होने के बाद वो true हो रही है या false हो रही है अगर true के बाद दुबारा true हो रही है तो statement number 1 execute होगी अगर true के बाद false हो रही है तो statement number 2 execute होगी यह तो है जब वो true हो रही है condition number 1 अगर condition number one ही false हो जाए तो direct हम कौन से पार्ट पर पोच जाएंगे else वाले में और else में हमारे पास कौन से statement execute होगी statement number three अग चाहे हम true में जाएं चाहे हम false में जाएं दोनों से ही हमें कहां आना है हमें next वाली statement पर आना है जो इसके बाद लिखी होगी अगर statement लिखी है तो next पर जाएंगे अगर statement नहीं लिखी तो exit हो जाएंगे इसका हमें example program देखते हैं write a program to find the largest of three कि तीन numbers है हमारे पास उसके अंदर से हमें largest निकालना है कि सबसे बड़े वाला number कौन सा है और use किसका करना है हमें nested if statement का इस program के logic को समझने से पहले हम क्या करते है normal सा logic समझते हैं कि इस program में होगा क्या कि हमें 3 values लेनी है 3 values लेनी है तो हमने क्या कौन सी-कौन सी value ले ली A ले ली, B ले ली और C ले ली 3 variables हमने ले लिए कि A की value को मैंने दिया कि A की value क्या है 20 है B की value 10 है और C की value क्या है 30 है तीनो value मैंने enter कर दी और यही program में होगा सबसे पहले आपको क्या करना है इनको declare करना है इनका data type लिखना है और उसके बाद हम क्या करेंगे हम लेंगे enter करवाएंगे तीनों को डिस्प्ले करेंगे सबसे पहले कि enter कर आप three numbers को और तीनों के value का आप enter कर दोगे कही ना कई memory में जाकर यह ABC के नाम से save भी हो जाएगा अब condition क्या क्या check हो रही है हमारे पास वह देखेंगे है इंक्लिवड आयोस्ट्रीम डोट एच आयोस्ट्रीम डोट एच का हम यूज़ कर रहे हैं यूज़िंग नेम स्पेस लेंगे फिर हम क्या लिखेंगे वाइड में में फंक्शन लिया रिटर्न टैप लिया वोइड अब हमने क्या करा A, B, C तीन वारियेबल लिया और साथ में एक वारियेबल और लिया बिक के नाम से जिसका क्या है data type int है है c out से एक string को print कर वाया जिसके अंदर हम क्या print कर रहे हैं कि एंटर करो थ्रीन नंबर्स को यह क्या होगा यूजर को display होगा screen पर की user क्या करेगा उसके बाद 3 numbers को enter करवा देगा और वो enter कहाँ पर जाकर हो जाएंगे पहला A में दूसरा B में और तीसरा C में जाकर enter हो जाएगा अब हमारे पास क्या शुरू हो रहे है नास टेट, if a statement का यह शुरू हो रहा है, firstly हम यह चेक करेंगे कि a बड़ा है, b बड़ा है यह c, पहला हम चेक करेंगे कि क्या a, b से बड़ा है, कि if, अगर a, b से बड़ा है, तो हम चेक करेंगे कि यह c से बड़ा है, अगर यह b से बड़ा है और c से बड़ा है, तो क्या होग कि बढ़ा है सी से अगर नहीं है तो वापिस कौन से कंडिशन पर आ जेंगे हम यहां से स्टेटमेंट का एक्जिट्ट देखते हैं कि किस वे से एक्जिक्यूट हो रहा है यह इव किया हमने इव हम चेक करें क्या ए को अधरा है Cong shows एक वैल्योज हम ने क्या लिए एक जैमपल के लिए हमने एक यह लिए है 20 और विभी क्या लिए 10 अभी देखो यह कंडिशन तो हमारे क्या हो गई फ्रू होगई अब ये एक अंदर वाम एक हैं हमऊने करेंगे हैंकि कॉन से 30 से मेरिक हम क्या होगे मारे कंडिशन ओगई और बिक के अंदर कौन से बेलु चली जाएगी जो कि क्या है 30 है अब हमने ये तो चेक किया जो if के अंदर फ्याइल था अब हम देखेंगे कि ये condition क्या हो गई true अगर ये condition if वाली true हो गई इसके अंदर वाली condition हमने चेक कर ली तो हमें क्या मिल गया? मिल गया कौन से हमारे पास बड़ी value है, big value है अब इसी के अंदर हमें पता लगए कि condition true होगी है तो else part तक हमें जाने की जरूरत ही नहीं है अब directly हम क्या करेंगे B की value को print कर देंगे कि C out करके largest number कौन से हमारा B की value को हम print कर देंगे आज एक answer 30 अगर by chance माल लो कि ये वाली condition हमारे पास false हो जाती तो अंदर वाली conditions को हम check ही नहीं करते direct कौन से वाली condition पर पोच जाते हम else पे और else के अंदर B को check करते कि क्या B बड़ा है B बड़ा है या C बड़ा है अब कौन से condition true होगी हमारे पास if वाली तो हम कौन से condition को print कर देंगे if वाली को यूज करके हम क्या कर दें कि largest number कौन से हमारे पास B के value को display कर देंगे B के value हमारे पास क्या आई है 30 बिक के value होगी 30 यह है हमारा answer output है program का thanks for watching my video